एक समय की बात है, एक हरे भरे जंगल के बीचों बीच Robin और Sparrow नाम के दो पक्षी रहते थे। Robin अपने जीवंत लाल स्तन के साथ अपने मधुर गीतों के लिए जाना जाता था जो हर सुबह जंगल में गूंजते थे। दूसरी ओर गौरैया एक छोटी और भूरे रंग की पक्षी थी जो हमेशा ऊर्जा और जिज्ञासा से भरी रहती थी। एक उज्ज्वल और धूप वाली सुबह Robin एक शाखा पर बैठा अपना सुंदर गीत गा रहा था। संगीत से मंत्रमुग्ध होकर गौरैया एक टहनी से दूसरी टहनी पर छलांग लगाती हुई उसके पास आई।
धन्यवाद, गौरैया। यह सब जुनून और अभ्यास के बारे में है। क्या आप चाहेंगे कि मैं आपको पढ़ाऊं? धन्यवाद, गौरैया। यह सब जुनून और अभ्यास के बारे में है। क्या आप चाहेंगे कि मैं आपको पढ़ाऊं? ओह हाँ, मुझे सीखना अच्छा लगेगा। उस दिन से Robin Sparrow का गुरु बन गया। उन्होंने Sparrow को लय, नोट्स और धुनों के बारे में सिखाया। Sparrow ने अथक अभ्यास किया, तब भी जब उसकी छोटी आवाज़ Robin की तुलना में कम परिष्कृत लगती थी। एक दोपहर एक भव्य वन सभा की योजना बनाई गई, जहां सभी जानवर अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे। Robin का प्रदर्शन तय था और Sparrow उसके साथ गाकर उसे आश्चर्यचकित करना चाहता था। हालांकि, Sparrow की आवाज़ अभी भी Robin जितनी सुरीली नहीं थी। Robin, मैं सभा में आपके साथ गाना चाहता हूँ, लेकिन मेरी आवाज़ आपकी जितनी सुंदर नहीं है। मुझे डर है कि मैं आपके प्रदर्शन को बर्बाद कर दूंगा। गौरैया, डरो मत। आपकी आवाज़ मेरी आवाज़ से अलग हो सकती है, लेकिन यह अपने तरीके से अनोखी और प्यारी है। हम साथ गाएंगे और हमारी जोड़ी खास होगी। सभा का दिन आ गया। Robin और Sparrow वन प्राणियों की एक बड़ी भीड़ के सामने एक शाखा पर खड़े थे। जैसे ही उन्होंने गाना शुरू किया, उनकी आवाज़ें एक सामंजस्यपूर्ण तरीके से मिश्रित हो गई जिससे जंगल सबसे मधुर धुन से भर गया। उनकी अनोखी आवाज़ें एक दूसरे की पूरी तरह पूरक थी।